Siyaar aur Dholak. ये कहानी लेकर मैं आई हूं आप सबको सुनाने। Panchtantra की कहानी है। मैं हूं Ammu, Ammu&You चैनल पर मैं आपको ये कहानी ले सुनाने आई हूं, Siyaar aur Dholak. अब एक बार की बात है, एक जंगल में एक Siyaar रहता था। वो अपने झुंड का नेता था। नेता बनकर बैठा हुआ था, लेकिन था बहुत ही गुस्से वाला। तो बाकी जो Siyaar थे उसको ज्यादा पसंद नहीं करते थे। एक दिन सबने मिलकर योजना बनाई और एक साथ मिलकर उस Siyaar को अपने झुंड से निकाल खदेड़ा। अब Siyaar खदेड़ने के लिए तैयार नहीं था। उसको उसने कभी नहीं सोचा था इस तरह से वो खदेड़ा जा सकता है, लेकिन क्या करता, उसके सब झुंड के साथियों ने उसको निकाल बाहर किया था। दुखी होकर, निराश होकर वो वहां से चला गया। अब जंगल में घूम ही रहा था, अकेला, निराश, दुखी, परेशान और भूखा। बहुत समय से उसने कुछ भी खाया नहीं था और इस तरह से निकाले जाने के लिए उसको बहुत अफसोस भी हो रहा था। लेकिन भूख के मारे वो सोच रहा था, काश मुझे कहीं से कुछ खाने को मिल जाए। अचानक एक बड़ी अजीब सी डरावनी आवाज हुई। इतने जोरों की आवाज थी कि Siyaar तो डर गया और भाग लिया, छुप गया एक पेड़ के पीछे। छुपने के बाद उसने सुना तो देखा, अरे ये आवाज तो गायब हो गई। हाँ, ये क्या हुआ? अब अचानक उसने सोचा, ये अचानक से आवाज आई इतनी डरावनी और फिर से गायब हो गई। तभी सोच ही रहा था कि फिर से वो आवाज आई। एकदम से वो चौंक गया, ध्यान से सुनने लगा और भागने वाला था कि उसने हिम्मत करके अपने आप को रोक लिया। आवाज फिर रुक गई। इसने कहा, सोचा अपने मन में Siyaar ने, भाई जरूर कोई बात है, जरा जाके हमें पता लगाना चाहिए कि ये आवाज कौन कर रहा है और कहां से आ रही है, कभी तो मैंने ये आवाज नहीं सुनी। ऐसा सोचकर बड़ी हिम्मत के साथ वो वापस गया पेड़ के पीछे, जहां से उसे लग रहा था आवाज आ रही है। पेड़ के पीछे जाकर क्या देखता है, एक बड़ा सा ढोलक ऐसे पड़ा खड़ा हुआ है और हवा चल रही है। जैसे ही हवा चल रही है, उस हवा में पेड़ की एक डाल झूमते हुए आ रही है और ढोलक के ऊपर से जा रही है। ढोलक के ऊपर से डाल जाते समय वो आवाज कर रही है, खुश।
जैसे ही हवा बंद हो रही है, आवाज भी बंद। अब उसको ये पूरी बात समझ में आ गई और वो मन ही मन हंसने लगा। ढोलक के और पास आया तो चौंक गया, देखा अरे इतना खाना पड़ा हुआ है। असल में वहां पर उसी पेड़ के नीचे एक सेना ने बड़े दिनों से शिविर लगाया हुआ था। अब वो वहां से चली गई थी। कौन? सेना। अपना बहुत सारा खाना वहीं पर वो सेना छोड़ गई थी। सिपाही जाते जाते अपना ढोलक भी छोड़ गए थे। अपने मनोरंजन के लिए वो लोग कभी-कभी गाना बजाना भी करते, तो ढोलक शायद गलती से छोड़ गए होंगे और पेड़ की डाल से उस ढोलक ढोलक पे आवाज हो रही थी। अब Siyaar ने तो बड़े खुश होकर पेट भर खाना खाया और उसने सोचा बड़ा ही अच्छा हुआ मैंने डर को दूर करके हिम्मत जुटाई और देखने चला आया कि आवाज कहां से आ रही है और देखो मुझे कितना खाना मिल गया। खाते खाते उसके मन में एक ख्याल आया। वो पहुंचा फिर अपने झुंड के पास और सियारों से बोला, भाई तुम लोगों ने ना मुझको भगा दिया था, मेरी काबिलियत पर तुम्हें शक था ना, आओ तुम्हें मैं दिखाऊं तुम सबको कि मुझे कितना अच्छा जादू आता है। जादू और तुम्हें, चल जा जा। अरे भाई आके देख लो। सारे Siyaar उसके पीछे पीछे आए। उन्होंने सोचा चलो देखते हैं ये क्या दिखाना चाहता है। सबको पेड़ के पास ले गया और बोला सब आंख बंद करके बैठ जाओ। सब बैठ गए और जैसे ही फिर से हवा का झोंका आया, डाल आई और ढोलक के ऊपर से घिसते हुए चली गई और वैसे ही हुश आवाज हुई। जोरों की आवाज से सारे Siyaar चौंक गए, डर गए, आंखें खोल दी। सामने बैठे Siyaar ने कहा, देखा ये था मेरा जादू, आवाज गायब। सब हक्का बक्का। थोड़ी देर बाद Siyaar ने कहा आंखें बंद। फिर से आंखें बंद हुआ। हवा का झोंका फिर आया और फिर से वही आवाज। सारे Siyaar फिर से डर गए, आंखें खोलकर बोले, भाई मान गए उस्ताद, आप सच में बहुत अच्छा जादू जानते हो, काबिल हो, हमसे बड़ी भारी भूल हो गई, फिर से आपको हम अपना नेता बनाते हैं, आ जाओ। और अपनी चतुरता से, निडरता से वो Siyaar फिर से अपने खोए हुए पद को वापस ले लिया और उस झुंड का नेता बनकर शान से फिर से रहने लगा। तो ये थी कहानी Siyaar aur Dholak की। लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से आऊंगी जल्दी। अम्मू कहती है टाटा।